Welcome to edujosh. edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और राज्यपाल को देखेंगे। June 2020 तक की अपडेटेड लिस्ट है। किसी भी एग्जाम में इससे एक से दो नंबर के क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिलेगा, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। 10 मिनट समय अपना यहाँ पर पूरा बिताइए और इन सभी क्वेश्चंस को याद रखिए। देश के सभी राज्य, यूनियन टेरिटरीज के राज्यपाल, उपराज्यपाल, मुख्यमंत्री, इन सभी के नाम को हम लोग मैप और राजधानी के साथ देखेंगे। आज आपसे एक राय भी लेना चाहेंगे, अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो के अंदर में सभी मुख्यमंत्री और उपराज्यपाल, राज्यपाल की फोटो भी आए तो नेक्स्ट वीडियो से हम लोग ये चीज़ भी इसमें उपलब्ध कराएंगे, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला यहाँ पर जो आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को जो लोग अब तक सब्सक्राइब नहीं किया जिन्होंने, वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। पहला यहाँ पर सबसे पहले आंध्र प्रदेश है। आंध्र प्रदेश की जो राजधानी है वो क्या है? अमरावती है, ठीक है। और यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं Y S Jagmohan Reddy. Y S Jagmohan Reddy यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और यहाँ के राज्यपाल कौन है? यहाँ के राज्यपाल का नाम है विश्वभूषण हरिचंदन, ठीक है। विश्वभूषण हरिचंदन यहाँ के जो राज्यपाल हैं, ठीक है, governor हैं। इसके बाद यहाँ पर आप मैप भी देख रहे हैं, सभी राज्यों का मैप भी होगा। ये रेड कलर से जो भी डिनोटेड होगा वो वहाँ का मैप होगा। ये पूरा भारत का नक्शा है जो आप सबको पता है। अगला यहाँ पर है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश को आप यहाँ पर मैप में देखें, ईटानगर जो है वो इसकी राजधानी है। इसकी राजधानी कहाँ पर है? कैपिटल है ईटानगर, ठीक है, ईटानगर। यहाँ के मुख्यमंत्री यानी सीएम है पेमा खांडू और जो ये राज्यपाल हैं, governor हैं, इनका नाम है brigadier B D Mishra. Brigadier B D Mishra यहाँ के राज्यपाल यानी governor हैं, ठीक है। पेमा खांडू यहाँ के जो है वो chief minister हैं, पेमा खांडू। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अगले राज्य की तरफ। अगला राज्य है असम। असम की राजधानी है दिसपुर और मैप यहाँ पर आप देख रहे हैं असम का। राज्यपाल और मुख्यमंत्री यहाँ पर जो है, मुख्यमंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल, ठीक है। सर्बानंद सोनोवाल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं यानी सीएम हैं। और जो राज्यपाल हैं यानी governor हैं, governor का नाम क्या है? governor का नाम है जगदीश मुखी, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर जो राज्य है वो है बिहार और बिहार की राजधानी कहाँ है? पटना है। बिहार को मैप में यहाँ पर आप देख रहे हैं। मुख्यमंत्री यहाँ के नीतीश कुमार हैं और जो राज्यपाल की बात करें तो फागू चौहान यहाँ के राज्यपाल हैं, ठीक है। फागू चौहान यहाँ के राज्यपाल हैं और मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार। नेक्स्ट यहाँ पर छत्तीसगढ़ है और छत्तीसगढ़ का मैप यहाँ पर है। नया रायपुर इसकी राजधानी यानी इसकी कैपिटल है नया रायपुर। और जो मुख्यमंत्री यानी सीएम है इनका नाम क्या है? इनका नाम है भूपेश बघेल। और राज्यपाल की बात करें governor की, तो governor यहाँ पर छत्तीसगढ़ में कौन है? अनुसुईया उइके। इसके बाद अगला राज्य यहाँ पर है गोवा और गोवा की राजधानी पणजी है, ठीक है। गोवा की राजधानी पणजी है। यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम प्रमोद सावंत है। प्रमोद सावंत जो है इसके, इससे पहले मुख्यमंत्री कौन थे, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। प्रमोद सावंत से पहले, इससे पहले थे मनोहर पारिकर, ठीक है, मनोहर पारिकर जिनका निधन भी हो गया, तो ये प्रमोद सावंत से पहले जो है मुख्यमंत्री थे, सीएम थे। और ये भी, ये जो रक्षा, पूर्व रक्षा मंत्री भी थे, तो इसीलिए सवाल अक्सर पूछा जाता है मनोहर पारिकर के देहांत के बाद गोवा के मुख्यमंत्री कौन बने। तो इसी तरह से गोवा के राज्यपाल के बारे में भी आपको याद रखना है, सत्यपाल मलिक यहाँ पर जो राज्यपाल हैं, पहले जम्मू कश्मीर के ये राज्यपाल थे, ठीक है। अब यहाँ पर आप याद रखिए सत्यपाल मलिक जो है कहाँ के हैं, ये गोवा के राज्यपाल हैं। अगला यहाँ पर राज्य है गुजरात, और गुजरात का मैप यहाँ पर है। गांधीनगर यहाँ की जो है कैपिटल होती है, ठीक है। इसके बाद है मुख्यमंत्री की बात करें तो यहाँ पर मुख्यमंत्री है विजय भाई रूपानी। विजय भाई रूपानी जो है वो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। उसके बाद अगर बात करें राज्यपाल की, governor की, तो governor यहाँ पर कौन है, आचार्य देवव्रत। आचार्य देवव्रत यहाँ पर जो है वो governor हैं। अगला राज्य यहाँ पर है हरियाणा, और हरियाणा की जो कैपिटल यानी राजधानी है वो क्या है, चंडीगढ़ है। हरियाणा का मैप यहाँ पर आप देख रहे हैं। मुख्यमंत्री की बात करें, सीएम यहाँ के कौन है, यहाँ के सीएम है मनोहर लाल खट्टर। मनोहर लाल खट्टर, या आप मनोहर लाल भी याद रख सकते हैं, ठीक है, मनोहर लाल खट्टर, ये खट्टर इनका टाइटल है। इसके बाद राज्यपाल की बात करें सत्यदेव नारायण आर्य, ठीक है, सत्यदेव नारायण आर्य जो है वो यहाँ के राज्यपाल हैं यानी governor हैं। इसके बाद देखें अगला राज्य है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश का मैप यहाँ पर है और शिमला जो है यहाँ की राजधानी है। शिमला क्या है, हिमाचल प्रदेश की कैपिटल है। यहाँ के मुख्यमंत्री यानी सीएम जो है वो कौन है, जयराम ठाकुर। जयराम ठाकुर यहाँ के chief minister हैं। और राज्यपाल की बात करें governor की, तो हिमाचल प्रदेश के governor का नाम है बंडारू दत्तात्रेय, ठीक है, बंडारू दत्तात्रेय आप इसको याद रखेंगे, ठीक है। अगला यहाँ पर जो राज्य है वो है झारखंड, और झारखंड की कैपिटल कहाँ पर है, झारखंड की कैपिटल है रांची। झारखंड का मैप यहाँ पर है। और इसके मुख्यमंत्री यानी सीएम की बात करें तो यहाँ पर सीएम हेमंत सोरेन है, ठीक है, हेमंत सोरेन झारखंड के सीएम का नाम है। राज्यपाल की बात करें तो राज्यपाल हैं द्रौपदी मुर्मू, ठीक है। रिवीजन के पर्पज से इस वीडियो को आप जरूर पूरा देखें और एक बार जब भी, एक बार पूरा देखने के बाद बीच में जब भी समय मिले, जब तक हमारी अगली वीडियो नहीं आती है सीएम और राज्यपाल को लेकर, तब तक आप इस वीडियो को बीच-बीच में रिवाइज भी करते रहें। अगला राज्य यहाँ पर कर्नाटक है। कर्नाटक का मैप यहाँ पर देख रहे हैं। राजधानी यानी कैपिटल है बेंगलोर। मुख्यमंत्री यानी सीएम की बात करें तो बी एस येदियुरप्पा यहाँ के chief minister हैं। और राज्यपाल की बात करें तो राज्यपाल हैं वाजू भाई वाला। अगला राज्य यहाँ पर देखिए केरल। केरल को मैप में देख सकते हैं सबसे नीचे यहाँ पर लेफ्ट साइड में तिरुवनंतपुरम यहाँ की राजधानी यानी कैपिटल है। और मुख्यमंत्री की बात करें सीएम यहाँ के कौन है केरल के, पिनाराई विजयन। पिनाराई विजयन जो है यहाँ के chief minister हैं। और राज्यपाल की बात करें तो आरिफ मोहम्मद खान केरल के राज्यपाल हैं। अगला यहाँ पर राज्य है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश आप देख रहे हैं यहाँ पर सेंटर में है।
भोपाल इसकी कैपिटल है यानी राजधानी है। और राज्यपाल मुख्यमंत्री की बात करें तो सीएम का नाम यहाँ पर है शिवराज सिंह चौहान। शिवराज सिंह चौहान कहाँ के हैं? एमपी के सीएम है, ठीक है। और राज्यपाल कौन है? राज्यपाल हैं लालजी टंडन। नेक्स्ट यहाँ पर जो राज्य है वो है महाराष्ट्र, और महाराष्ट्र की राजधानी कहाँ है? मुंबई, ठीक है। कैपिटल इसका मुंबई हो गया। chief minister यानी सीएम कौन है? chief minister है श्री उद्धव ठाकरे। और यहाँ पर डिप्टी सीएम भी हैं। डिप्टी सीएम को याद रखिएगा, डिप्टी सीएम कई जगह पर हैं, जैसे बिहार में भी डिप्टी सीएम है। बिहार के डिप्टी सीएम का नाम क्या है? सुशील कुमार मोदी, ठीक है। सुशील कुमार मोदी बिहार के डिप्टी सीएम का नाम है। उसी तरह से यहाँ पर जो डिप्टी सीएम है कौन है? उप मुख्यमंत्री इसको कहते हैं अजीत पवार। महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री कौन है? अजीत पवार। ये मुंबई की बात किया गया है यहाँ पर, महाराष्ट्र की कैपिटल है मुंबई। और जो राज्यपाल है भगत सिंह कोश्यारी। भगत सिंह कोश्यारी यहाँ के governor हैं मुंबई के। याद रखना बिहार के जो उप मुख्यमंत्री हैं सुशील कुमार मोदी है। अगला यहाँ पर जो राज्य है वो है मणिपुर। मणिपुर की राजधानी कहाँ है? इम्फाल। मणिपुर की कैपिटल है इम्फाल। और यहाँ के chief minister यानी मुख्यमंत्री कौन है? एन बीरेन सिंह, ठीक है। एन बीरेन सिंह यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। राज्यपाल की बात करें, governor कौन है यहाँ पर? तो यहाँ पर है डॉक्टर नजमा हेपतुल्ला। नेक्स्ट राज्य यहाँ पर है मेघालय। मेघालय की राजधानी कहाँ पर है? मेघालय की राजधानी है शिलोंग। और यहाँ के जो chief minister हैं यानी सीएम हैं ये हैं कॉनरेड के संगमा। आप याद रखिए के संगमा भी आप याद, याद रख सकते हैं। ये सवाल आप इस तरह से याद रखेंगे, के संगमा कौन है? मुख्यमंत्री हैं कहाँ के? मेघालय के। और राज्यपाल की बात करें तो यहाँ पर राज्यपाल हैं तथागत रॉय, ठीक है। तथागत रॉय यहाँ के राज्यपाल हैं। शिलोंग इसकी कैपिटल है। मैप में आप देख सकते हैं मेघालय कहाँ पर है ये। अगला है यहाँ पर मिजोरम। मिजोरम यहाँ पर मैप में है। इसकी राजधानी यानी कैपिटल है आइजोल। मुख्यमंत्री यानी सीएम की बात करें तो मुख्यमंत्री हैं जोरामथंगा। और जो राज्यपाल यानी governor की बात करें तो governor का नाम है P S Sreedharan Pillai. P S Sreedharan Pillai या पी एस पिल्लई आप याद रखिए, ये यहाँ के राज्यपाल हैं मिजोरम के। नेक्स्ट यहाँ पर है नागालैंड। नागालैंड की जो राजधानी है वो है कोहिमा, ठीक है। कैपिटल क्या है? कोहिमा। और नागालैंड मैप में यहाँ पर है। मुख्यमंत्री यानी सीएम की बात करें तो सीएम है नेफ्यू रियो, ठीक है। नेफ्यू रियो यानी एन रियो आप याद रखें। राज्यपाल की बात करें तो governor जो यहाँ के हैं वो है R N Ravi. R N Ravi governor हैं यहाँ के। अगला प्रश्न जो राज्य से है वो ओडिशा का है। ओडिशा मैप में आप यहाँ पर देख सकते हैं भुवनेश्वर इसकी राजधानी है। और यहाँ के जो मुख्यमंत्री यानी chief minister हैं वो कौन है? नवीन पटनायक। नवीन पटनायक सीएम है कहाँ के? ओडिशा के। और राज्यपाल की बात करें, governor जो है इसके वो गणेशी लाल हैं।
गणेशी लाल, याद रखिएगा गणेशी लाल कहाँ के हैं? गणेशी जो लाल हैं ये ओडिशा के हैं, राज्यपाल हैं, ठीक है। अगला यहाँ पर है पंजाब। पंजाब को मैप में आप यहाँ पर देखें, चंडीगढ़ इसकी राजधानी है, कैपिटल है, और इसके जो सीएम हैं इनका नाम क्या है? चंडीगढ़ के सीएम का नाम है कैप्टन अमरिंदर सिंह, और राज्यपाल यानी governor का नाम क्या है? इसका नाम है बीपी सिंह बदनोरे। वीपी सिंह बदनोरे आपको याद रखना है। अगला जो यहाँ पर राज्य है वो है राजस्थान। राजस्थान की बात करें तो यहाँ पर मैप आप देख रहे हैं, कैपिटल इसकी जयपुर है। मुख्यमंत्री यानी सीएम जो है वो कौन है? यहाँ पर अशोक गहलोत सीएम बने हैं। और राज्यपाल की बात करें यानी governor, तो governor है कलराज मिश्र, ठीक है। राजस्थान के governor का नाम क्या है? कलराज मिश्र। और यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? अशोक गहलोत, ठीक है। अगला यहाँ पर देखिए, अगला जो राज्य है वो है सिक्किम। सिक्किम को मैप में आप यहाँ पर देखें, राजधानी यानी कैपिटल है गंगटोक। मुख्यमंत्री की बात करें तो मुख्यमंत्री हैं प्रेम सिंह गोले या प्रेम सिंह तमांग, ठीक है। दोनों ही इनका टाइटल है, आपको याद रखना है। ज़्यादातर देखने को आपको मिलेगा पीएस गोले यानी प्रेम सिंह गोले, ठीक है। अगला जो है यहाँ पर राज्यपाल की बात करें तो राज्यपाल सिक्किम के हैं गंगा प्रसाद। नेक्स्ट यहाँ पर जो राज्य है तमिलनाडु। तमिलनाडु को मैप में आप यहाँ पर देखें, ठीक केरल के बगल में है ये राइट साइड में। और चेन्नई की बात करें, ये इसकी कैपिटल है, ठीक है। तमिलनाडु की कैपिटल चेन्नई आप सबको याद भी होगा, कैपिटल हो गई। अब यहाँ पर सीएम की बात करें तो सीएम है के पलानी स्वामी। के पलानी स्वामी जो है वो कहाँ के सीएम है? ये तमिलनाडु की स्वामी है, ये तमिलनाडु के जो है वो सीएम है के पलानी स्वामी। इसके बाद है राज्यपाल यानी governor की बात करें तो बनवारी लाल पुरोहित यहाँ के governor हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिए तेलंगाना। तेलंगाना को आप मैप में यहाँ पर देख सकते हैं, हैदराबाद इसकी राजधानी है और मुख्यमंत्री जो है यहाँ के के चंद्रशेखर राव, के सी राव भी आप याद रख सकते हैं, के सी राव। और जो राज्यपाल हैं वो राज्यपाल कौन है? टी सुंदर राजन, ठीक है। तमिलिसाई सुंदर राजन इनका जो है वो नाम है। ये कहाँ के हैं governor? governor हैं तेलंगाना के। नेक्स्ट यहाँ पर राज्य जो है वो त्रिपुरा है। यहाँ पर मैप में देख सकते हैं त्रिपुरा की राजधानी यानी कैपिटल अगरतला है। और मुख्यमंत्री यहाँ के कौन है? मुख्यमंत्री हैं विप्लव कुमार देव। विप्लव कुमार देव जो है वो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। राज्यपाल यानी governor जो यहाँ के हैं वो हैं रमेश बैस। नेक्स्ट यहाँ पर जो राज्य है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश यहाँ पर आप मैप में देखिए, लखनऊ यानी नवाबों का शहर, ये इसकी कैपिटल है, राजधानी है। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री यहाँ के योगी आदित्यनाथ हैं और यहाँ के जो राज्यपाल हैं वो कौन है? आनंदीबेन पटेल, ठीक है, आनंदीबेन पटेल यहाँ के राज्यपाल हैं। इसके बाद उत्तराखंड की बात करें, उत्तराखंड का मैप आप यहाँ पर देखिए, देहरादून इसकी कैपिटल है और मुख्यमंत्री की बात करें तो मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं और राज्यपाल की बात करें तो राज्यपाल है बेबी रानी मौर्य। नेक्स्ट यहाँ पर जो राज्य है वो है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल की राजधानी कहाँ पर है? कोलकाता। कोलकाता पश्चिम बंगाल की राजधानी है और यहाँ के सीएम कौन है? ममता बनर्जी, ठीक है।
ममता बनर्जी यहाँ की सीएम है। राज्यपाल जो है वो यहाँ पर है जगदीप धनखड़। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, अब केंद्र शासित प्रदेश हो जाता है, ठीक है। केंद्र शासित प्रदेश कितने हैं भारत में? टोटल आठ। पहले नौ थे, उससे पहले सात थे, ठीक है, उसके बाद नौ हुए, उसके बाद फिर अब वापस आठ हो गए, ठीक है। याद रखना है केंद्र शासित प्रदेश की संख्या कितनी है? आठ है। और राज्यों की संख्या कितनी है भारत में? अट्ठाईस राज्य हैं, ठीक है। मुख्यमंत्री यहाँ के कौन है? पुडुचेरी में। पुडुचेरी के जो मुख्यमंत्री हैं वी नारायण स्वामी हैं और पुडुचेरी की राजधानी पौंडीचेरी है। मैप में आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ और यहाँ, ये जो लोकेशन है ये पुडुचेरी के अंदर आता है, ठीक है। यहाँ पर राज्यपाल नहीं होते हैं, उपराज्यपाल होते हैं, इसलिए उपराज्यपाल का नाम आपको याद रखना है किरण बेदी, यानी डेप्यूटी governor होते हैं, तो ये आपको याद रखना है। और मुख्यमंत्री यहाँ पर होते हैं पुडुचेरी में, इसलिए वी नारायण स्वामी, इनका भी नाम आपको याद रखना है। हर एक जगह पर मुख्यमंत्री नहीं है, कुछ ऐसे केंद्र शासित प्रदेश हैं जहां पर मुख्यमंत्री हैं, जैसे पुडुचेरी हो गया, फिर अगला दिल्ली है। दिल्ली में जो मुख्यमंत्री हैं, सीएम है, वो हैं अरविंद केजरीवाल, ठीक है। और यहाँ के डिप्टी सीएम का भी नाम आपको याद रखना है। डिप्टी सीएम जो है यहाँ के वो है मनीष सिसोदिया, ठीक है। मनीष सिसोदिया, इनका आपको नाम याद रखना है। ये यहाँ के जो है वो डिप्टी सीएम यानी उप मुख्यमंत्री हैं। दिल्ली की राजधानी की बात करें, नई दिल्ली इसकी कैपिटल है। उपराज्यपाल यहाँ पर कौन है? यहाँ पर डेप्यूटी जो governor हैं इनका नाम है अनिल बैजल। काफ़ी लंबे समय से यहाँ के उपराज्यपाल हैं, आप इसको याद रखिएगा। अगला जो यहाँ पर है अंडमान निकोबार। अंडमान निकोबार में कोई सीएम नहीं होते और यहाँ की राजधानी क्या होगी? पोर्ट ब्लेयर, ठीक है। ये जो आप देख रहे हैं ये एरिया जो है ये अंडमान निकोबार कहलाता है। और उपराज्यपाल यहाँ पर अभी कौन है? एडमिरल डी के जोशी। इसके बाद यहाँ पर है जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर का रिसेंटली नक्शा बदला है, आप सबको पता है कि जो मैप है उसका चेंज हुआ है, क्योंकि पहले जम्मू कश्मीर पूरा एक राज्य हुआ करता था, अब ये राज्य न होकर के यूनियन टेरिटरी यानी केंद्र शासित प्रदेश है। तो केंद्र शासित प्रदेश का अब दो अलग अलग केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया है जम्मू कश्मीर को तोड़ करके। एक बना है जम्मू कश्मीर, दूसरा बना है लद्दाख। ये लेफ्ट साइड में जो देख रहे हैं आप ये जम्मू कश्मीर है, राइट साइड में जो देख रहे हैं ये लद्दाख है, ठीक है। तो अगले जो अगला जो मैप होगा उसमें हम लोग लद्दाख के बारे में देखेंगे। अभी यहाँ पर जम्मू कश्मीर जिसकी राजधानी श्रीनगर भी है और जम्मू भी है। इसके उपराज्यपाल की बात करें तो उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए अगला है लद्दाख। लद्दाख के अंदर दो जिले हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखिएगा। लद्दाख में कितने जिले हैं? दो जिले हैं, दो डिस्ट्रिक्ट हैं। और ये मैप आप लद्दाख का देख रहे हैं कि ये मैप जो लद्दाख में है ये, और लेह इसकी राजधानी है। यहाँ के जो उपराज्यपाल हैं ये हैं राधा कृष्ण माथुर, ठीक है। राधा कृष्ण माथुर लद्दाख के जो है उपराज्यपाल हैं। इसके बाद देखिए चंडीगढ़ है। चंडीगढ़ की बात करें तो यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं। यहाँ पर कोई सीएम नहीं होता, कोई डेप्यूटी governor नहीं होता, कोई governor नहीं होता। तो राजधानी याद रखें, चंडीगढ़ की राजधानी चंडीगढ़ है और यहाँ पर आप मैप में चंडीगढ़ को देख सकते हैं।
अगला जो यहाँ पर है वो है लक्षद्वीप। लक्षद्वीप की राजधानी कावारती है, आपको ये भी याद रखना है। यहाँ भी कोई सीएम, डिप्टी सीएम या फिर कोई governor नहीं होते। अगला जो यहाँ पर है दादर व नागर हवेली और दमन व दीव, इन दोनों ही यूनियन टेरिटरी को एक साथ कर दिया गया। दादर व नागर हवेली पहले अलग था, दमन व दीव पहले अलग था, यानी ये एक यूनियन टेरिटरी कहलाता था, ये दूसरा कहलाता था, लेकिन अब इसको कंबाइन कर दिया गया और कंबाइन करने के बाद ये जो कंबाइंड हो गया तो ये पूरा एक नाम हो गया है, इसलिए इसको याद रखिएगा। और इसकी राजधानी दमन है, ठीक है। तो ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने ये सारी चीज़ें देखी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you so much. आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।